अलो वाइज आम स्याम संदर कोशिक एंड यू आ वाचिंग स्याम संदर क्लासेज तो आज हम साधरण ब्याज एसाई का पार्ट 3 लेकर आएं जो कि एक ही मेधड़ से पूरी एसाई खत्म हो जाएगी तो हमारा क्वेस्चन है कोई धन साधरण ब्याज पर उधार दिया गया तीन ब्रस में उसका साधरण ब्याज मूल धन का तीन बटे 5 हो गया ब्याज की वारसिक दर ग्याद कीजिए तो सेम पिछले ऐसा है लेकर थोड़ा सा अंतर है इसमें क्या है कि मूल धन का जो पहली वीडियों बताया था मैंने उसी की तरह है सेम पर थोड़ा सा अंतर है सब्सक्राइब तीन ब्रस मूल धन का का मतलब होता है गोडां наши कसेwać मूल धन की मैहली यह वहीं पांच से कम है यानिकि यह क्या होगी हमारी साधरन ब्याज क्या वहीं हिसाहली तीन साधरन ब्याज है तीन और मूल धन है अमारा five तो हम अपने एसाई बरावर किया है ती पी बरावर किया है पंच गुणा में आर पूछा गया है तो petite night वे तो नेक्स्ट यहां किसी धनका साधरान ब्याज उस धनका चार बटे 25 हो जाता है यदि बरसों की संध्या दर्की कि बराबर हो तो ब्याज की दर इतार व है अप पहीया हानी कि मैंने पहले ही बताया धनका यहीं भड़ा चार मट्टे पच्च्वससे कि महें ध्युभी होगी ऐसा हियो लुखी तो आथ कितने होगी चार पांशीब्स लो गया हमारा 25 याषाई प्रोडया प्रोड़ति या आर बरावर माले लिए हम this is तो इसको करते हैं SI बराबर P गुणा R गुणा T अपॉन 100 SI कितना निकला हमारा 4 P कितना है हमारा 25 R हमने X माना है और T भी क्या माना है X तो हमने 100 कर दिया 25 से 100 गट गया चार बाड चार गुणा 4 16 X गुणा X X स्क्वेर हो जाएगा ओगे X की बैलू निकाल नहीं है तो X की बैलू क्या से निकाल देंगे रूट में 16 हो गया और 16 का बर्गमूल क्या होता है 16 का बर्गमूल होता है चार यानिकी X की बैलू आई 4 तो टाइम भी हमको कितना लगा है चार बर्स और अगर बात करें हम धर की घर यानिकी आर परसेंट तो आर परसेंट भी कितना हुगा हमारा 4 परसेंट चाहे हमसे टैम पूछे या दर पूछे कुछ भी पूछे हमारे 4 परसेंट आजाएगा पार्ट नमबर तीन हमारा खत्म गया है हमारी नेक्स्ट वीडियो अगले टाइम आए गई तो उसको भी बहुत अच्छे से देखना हम एक ही मेतड़ से पूरी ऐसा ही खत्म कर देंगे ओके थैंक्यू सो मच और सब्सक्राइब मैं चैनल ओके थैंक्यू